वेज मंचुरियन ग्रेवी बनाने के लिए पहले मंचुरियन बॉल बनाएंगे एक कप बारिक चप कैबेज लिया है हाफ कप स्प्रिंग ओर्नियन एंड टॉप्स एक कप बारिक चॉप पोली फ्लावर एक कप बीन्स बारिक चॉप एक चौधाई कप ग्रेटेट केरेट सेवन टेबल स्पून मेंदा डालेंगे थ्री टेबल स्पून कॉर्ण फ्लोर वन टी स्पून ग्रीन चीली पेस्ट टी स्पून साल्ट वन टी स्पून चाइनिस साल्ट एद वन टी स्पून बेकिंग पाउडर इसे हम मिक्स कर लेंगे उसमें थोड़ा पानी डालेंगे दो टीस्पुन पानी डालके मैंने मिक्स कर लिया है अब उसका हम छोटे छोटे बॉल बना लेंगे मंचुरियन बॉल अभी रेडी है इसे 30 मिनिट्स फ्रीज में रखना है अभी हम ग्रेवी बनाएंगे दो टेबल स्पुन तेल गरम करेंगे तेल गरम हो गया है अब हम उसमें दो टेबल स्पुन चॉप गार्लिक दो टेबल स्पुन चॉप जिंजर डाल के थोड़ा सौटे करेंगे लाइट सॉटे करना है एक टेबल स्पुन ग्रीन चीली फ्रेस ग्रीन चीली रेड और ग्रीन दोनों मेंने लिया है आप चाहे तो सिप ग्रीन चीली ले सकते हो इसमें आप दो टेबल स्पुन कोरियंडर लिस डालेंगे यह प्रोसेस हाई फ्लेम पर ही करना है मसाला सोते हो गया है अब हम थोड़ी देर के लिए गेस को ओफ कर देंगे और उसमें तेन टेबल स्पुन सोया सोस हाफ टीजपून सुगर हाफ टीजपून सॉल्ट हाफ टीजपून ब्लेक पेपर पाउडर एंड हाफ टीजपून चाइनिज सॉल्ट डालेंगे अजरा मिक्स करना है और अभी हम कैस ओन करते हैं यह तू एंड हाफ का वेजिटबल स्टॉप्ट है मैंने एक क्यूब मेजिक क्यूब आता है वो डालके मैंने स्टॉक बनाया है आप चाहे तो प्लेन वॉटर भी इस्तेवाल कर सकते हो ग्रेवी हमारी बॉइल होने लगी है अभी कॉन फ्लोर की स्लरी डालेंगे इसमें मैंने तीन टेबल स्पून कॉन फ्लोर और वन कप वॉटर लिया है थोड़ी दिर बॉइल होने देंगे ग्रेवी अभी रेडी हो गई है उसमें हम हाफ कप उनियन टॉक्स डालेंगे ग्रेवी रेडी है अभी हम गैस आउफ करेंगे तेल हमने गरम करने के लिए रख दिया है पहले हाइ फ्लेम पे उसे फ्राइ करना है बाद में फ्लेम स्लो कर लेना है मंचुरियन बॉल अभी लाइट ब्राउन हो गया है इसे हम निकाल लेते हैं इस तरह से सारे मंचुरियन बॉल को हम फ्राइ कर लेंगे मंचुरियन बॉल को तेल में फ्राइ कते टाइम ज्यादा चलाना नहीं है नहीं तो वो अंदर तूट जाएंगे अभी हम मंचुरियन बॉल को प्रेवी में डालेंगे ग्रीन डालेंगे हाफ कप है अभी हमारे वेज मंचुरियन ग्रेवी रेडी है अभी हम गय सॉफ करते हैं और सर्विंग बॉल में निकालते हैं स्प्रिंग ओनियन से गार्निस करेंगे